टेक्स्ट बैकग्राउंड मतलब जैसे कुछ लिखा हुआ रहता है तो उसके पीछे हम लोग कलर तो डाल ही सकते हैं। तो कलर के अलावा और क्या-क्या डाला जा सकता है, तो हम लोग किसी फ़ोटो को भी उसमें डाल सकते हैं, ठीक है। मतलब किसी लिखा हुआ टेक्स्ट में कोई बैकग्राउंड को डालना, किसी सीन को डालना, ठीक है, ये कहलाता है टेक्स्ट बैकग्राउंड। देखो अभी ओपन कर रहे हैं कोई फ़ोटो को, वॉलपेपर से ले लेते हैं, अच्छा रहेगा। जैसे ये देखो, इसको ओपन कर रहे हैं, बहुत अच्छा बैकग्राउंड लग रहा है। अब क्या करेंगे, इसको हम लोग किसी लिखा हुआ में लाएंगे, है ना। तो कैसे लाते हैं, पहले यहाँ पर क्या करना, टी दबाना। टी दबाते ही टेक्स्ट टूल ये कहलाता है। जैसे ही जाओगे तो यहाँ पर लिखाएगा भी, ये हॉरिजॉन्टल टाइप टूल लिखा हुआ है। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे पास यहाँ पर पहले तो आएगा, ये बहुत छोटा दिख रहा है, देखो एक बिल्कुल छोटा है। तो हम लोग इसका साइज़ को यहाँ से बढ़ा सकते हैं। 15 लिखा हुआ है, क्लिक करेंगे यहाँ से 72 कर देते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर बड़ा हुआ, लेकिन बहुत ज़्यादा तो बड़ा हुआ नहीं अभी भी। हम लोग और बड़ा करना चाहें तो यहाँ तो और साइज़ दिख नहीं रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग बड़ा नहीं कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर उतना ही साइज़ दिया हुआ है। तो हम लोग कैसे बड़ा करेंगे, उसके लिए सेलेक्ट करना 72 को, मान लो 150 कर दिए, 150 टाइप करने के बाद इंटर प्रेस करना। देखो अभी ये देखो साइज़ बड़ा हुआ। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर साइज़ को बड़ा कर सकते हैं कुछ लिखने के लिए। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जैसे यहाँ से फ़ॉन्ट वॉन्ट चेंज कर सकते हैं, ये सब तो पता ही होगा। कुछ मोटा फ़ॉन्ट लेना, टाइप करके चेक करते हैं। हाँ, ये मान लो लिखे हम, और लिखने के बाद क्या करना है, ये देखो मोटा भी लग रहा है, लेकिन इस लिखा हुआ में हम लोग देख रहे हैं कलर आ रहा है, ठीक है। तो कलर हट जाएगा, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कलर को अभी रहने दो। अभी क्या करना है, हम लोग लिखने के बाद जाएंगे यहाँ। ये लिखा हुआ थोड़ा सा मतलब अलग टाइप का भी दिख रहा है, सही नहीं दिख रहा है, है ना, लग रहा है जैसे चपटा हो गया है ऊपर से, नीचे कोई दबा दिया है टाइप का। खैर उससे कोई मतलब नहीं है। हम लोग जाएंगे कहाँ, यहाँ मूव टूल में।
मूव टूल में जैसे ही दबाएंगे फिर उसके बाद हम लोगों को ये देखो अभी इधर उधर कर सकते हैं इसको। तो पहले हम लोग सेट करेंगे यहाँ जहाँ का बैकग्राउंड लेना है। कंट्रोल टी दबाएंगे अभी ऐसे। कंट्रोल टी दबाने से ये ट्रांसफॉर्मेशन का टूल आ जाता है। अब उसके बाद हम लोग इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं, चाहे ऊपर से करें चाहे कोना से करें, ये कहीं से भी हो जाएगा। ऐसे भी खींचेंगे तो हो जाएगा। देखो ऐसे खींच के हम लोग बड़ा कर सकते हैं। बड़ा कर लिए ऐसे। अब क्या होगा, इसको हम लोग इंटर प्रेस करेंगे। क्या प्रेस करेंगे? इंटर। इंटर प्रेस करने से वो जो ट्रांसफॉर्मेशन वाला वो हट जाएगा, बड़ा छोटा करने के लिए जो आया था। अब उसके बाद क्या किया जाएगा, अब यहाँ से इस जो कलर को हम लोग हटाएंगे। तो कलर को हटाने के लिए क्या किया जाएगा, पहले हम लोग दबाएंगे यहाँ पर राइट क्लिक। देखो ये टेक्स्ट टूल है, ये लिखा हुआ के लिए आता है, और ये तो बैकग्राउंड है, दोनों अलग अलग लेयर में है अभी। तो यहाँ पर राइट क्लिक करना तुम लोग, और यहाँ पर आएगा क्रिएट वर्क पाथ, इसको दबाना। क्रिएट, इसको जैसे ही दबाओगे तो इसके साइड साइड में देखोगे इसका जो बॉर्डर एरिया है वो देखना हाईलाइट होगा, हल्का सा हुआ, ये बॉर्डर एरिया हाईलाइट हो जाता है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको कंट्रोल के साथ इंटर प्रेस करेंगे। क्या दबाएंगे? हाँ, कंट्रोल प्लस इंटर, तो देखोगे ये सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो कंट्रोल के साथ यहाँ पर हम लोग इंटर प्रेस करते हैं, उससे वो सेलेक्ट होता है। अब इसको हम लोग डिलीट कर देते हैं। क्या करेंगे, अब कहाँ से डिलीट करेंगे, तो ये जो टू ये लेयर है उसी को हम लोग हटा देंगे। उसको हटाने के लिए यहाँ पर देखोगे ये जो है डिलीट करने के लिए आता है यहाँ पर डिलीट लेयर, या तो यहाँ पर राइट क्लिक करके भी हम लोग यहाँ पर डिलीट लेयर कर सकते हैं। देखो ये वाला, कोई डाउट यहाँ तक? अब जैसे ही डिलीट लेयर करेंगे तो ये हम लोग का पूछेगा येस या नो, हटाए कि नहीं हटाए। येस कर देते हैं, ये हट गया, हट गया। लेकिन इसका जो दिख रहा है सिलेक्शन अभी है ही, सिलेक्शन नहीं हटा, वो डिलीट नहीं हुआ। तो अब क्या किया जाएगा, इसको साइड करो अभी, इसका कोई अभी ज़रूरत नहीं है अभी। पहले हम लोग दूसरा फोटो ले लेते हैं, मान लो हम लोग ले लेते हैं, इसको ले लेते हैं, और इसमें हम चाहते हैं ये जो है लिखा हुआ ये ऐसा ही यहाँ पर आए। ठीक है, देखो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ जाएंगे तो देखो ये कैंची बन रहा है, ध्यान से देखो, अभी यहाँ तो नहीं है। देखो जब कैंची बनेगा तब क्लिक करना और इसको ऐसे खींच के यहाँ से यहाँ लाओगे और छोड़ देना। देखो ये लिखा हुआ में अभी कलर नहीं आया है, क्या आ गया है, बैकग्राउंड जो उसका था रेत वाला, रेगिस्तान वाला, वो आ गया है। अब यहाँ पर कंट्रोल टी दबा के इसको तो छोटा करना होगा, ये बहुत बड़ा हो गया है ऐसे। चलो ये ठीक है साइज में। अब यहाँ डबल क्लिक, डबल क्लिक या इंटर प्रेस करना ऐसे।
तो यहाँ तक कोई डाउट? ये हो गया हम लोग किसी भी लिखा हुआ के पीछे में क्या डालना, बैकग्राउंड को, किसी भी सीन के बैकग्राउंड को डालना। इतना हो जाएगा।
Yes sir.
चलो इसके बाद में अब इसमें और क्या कर सकते हैं, देखो वो देखो ध्यान से, इसमें हम लोग बहुत सारा एडिटिंग कर सकते हैं। अब क्या क्या एडिटिंग, इसको अगर हम लोग दिखाना चाहें थ्री डी टाइप का दिखाना चाहें या फिर कुछ शैडो वगैरह दिखाना चाहें तो सारा चीज़ इसमें हो जाएगा। देखो उसके लिए क्या करोगे तुम लोग, यहाँ जाओगे लेयर वाला में और इसमें राइट क्लिक करके करना ब्लेंडिंग ऑप्शन। क्या करोगे, ये ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाओगे तो यहाँ देखो बहुत सारा आ जाएगा इस टाइप से टूल।
Blending option.
पहले इसको हम लोग थोड़ा नीचे करके भी देखना चाहें तो ऐसे कर सकते हैं। तो देखो अभी क्या होगा, राइट क्लिक ब्लेंडिंग ऑप्शन, अभी देखो क्या होगा, इसमें कैसे चेंज होता है ध्यान से देखना। पहले ड्रॉप शेडो में दबाते हैं, देखो क्या हुआ, पता चल रहा है पीछे साइड में वो शेडो आ गया।
Yes sir. Yes sir.
अब इस शेडो को हम लोग बहुत सारा चेंज कर सकते हैं। उसके लिए अभी सिर्फ क्लिक किए हैं तो ये आया है। राइट साइड में क्लिक करोगे तो यहाँ पर उसको चेंज करने का ऑप्शन ऐसे दिखाएगा। तो हम लोग जैसे यहाँ पर ओपासिटी दिख रहा है, इसको हम लोग घटाना बढ़ाना चाहें तो वो देखो घट रहा है बढ़ रहा है, ध्यान से देखो, तो ऐसे हम लोग घटा बढ़ा सकते हैं।
Yes sir.
और हम लोग यहाँ पर इसको भी हम लोग चाहें तो ऐसे कर सकते हैं, शैडो को ऊपर नीचे, ठीक है। इससे स्प्रेड होगा, थोड़ा सा फैलेगा, देखो फैल रहा है, इससे साइज वो बड़ा होगा, देखो फैला हुआ का साइज, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा भी लग रहा है, इसको ऐसे ही रहने देते हैं।
Yes sir.
यहाँ से उसका एंगल चेंज होता है, देखो ऐसे सब में अलग-अलग दिखाएगा, हल्का हो रहा है। तो ऐसे करके हम लोग अलग-अलग चाहें तो चुन सकते हैं, जैसा हमको पसंद हो वैसा ले सकते हैं। बहुत सारा स्टाइल है, तुमको जो पसंद होगा वो ले लेना। यहाँ से फिर एंगल चेंज कर सकते हैं, ध्यान से देखो, अभी ये इधर से इधर आ रहा है शेडो, अभी देखना उल्टा हो गया, क्योंकि यहाँ से हम उल्टा कर दिए। ये राइट साइड में करेंगे तो वैसे ही दोबारा हो जाएगा। अब नीचे करते हैं, ये देखो ऊपर भाग रहा है, इधर करेंगे तो इधर भागेगा, ठीक है। तो जैसे हम चाहें वैसे कर सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर शैडो को एडजस्ट कर सकते हैं। कोई डाउट यहाँ तक? यहाँ पर भी हल्का फुल्का चेंज कर सकते हैं। देखो ये सब देखो पीछे दिख रहा है, नॉइज़ आ गया है, पहले था मल्टीप्लाई में था, ठीक है। तो यहाँ से हर चीज़ को तुम लोग अलग-अलग करके चेंज करके देख लेना, ठीक है। सबको बताना यहाँ पर थोड़ा टाइम में पॉसिबल नहीं है, सबको अलग-अलग करके देखना, उससे अच्छा तुम लोग करके देख लेना। हाँ, अगला चीज़ बताते हैं, इनर शैडो। इनर शैडो मतलब अंदर में यहाँ पर शैडो बनेगा, देखो यहाँ पर। फिर यहाँ पर क्लिक करोगे साइड में तो फिर वैसे ही आ जाएगा, देखो यहाँ पर ऐसे देख रहे हो, कर सकते हैं। फिर इसको ऐसे चेंज कर सकते हैं, साइज ऐसे जैसे चाहे वैसा कर सकते हैं। इसको फिर एंगल चेंज कर सकते हैं ऐसे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। तो आउटर ग्लो, यह देखो वाइट कलर आ गया साइड साइड में। इसको फिर वैसे ही चेंज कर सकते हैं। साइड में क्लिक करो, देखो फिर आ गया नॉइज़, देख रहे हो आ रहा है, ध्यान से देखोगे तो। अब उसके बाद यहाँ से स्प्रेड करना चाहें कर सकते हैं, फैलेगा। अब स्प्रेड करके तुम इसको अगर बढ़ाओगे तो देखो ऐसे हो रहा है। ऐसा भी तुम लोग देखे होंगे, बहुत सारा फिल्मों का पोस्टर में ऐसे दिखाया जाता है। तो तुम लोग अगर हाईलाइट करते हुए दिखाना है और चमकता हुआ दिखाना है तो ऐसे ले सकते हो। फिर अगला चीज़ है यहाँ पर इनर ग्लो, ऐसे। फिर इसको भी हम लोग साइड में क्लिक करके दोबारा इसको ऐसे अंदर में ये चेंज हो रहा है, देख रहे हो, वो बाहर में हो रहा था। तो ये इस टाइप से कर सकते हैं हम लोग। बाकी इधर का सारा चीज़ को हम लोग करके देख सकते हैं। अभी चलो ये सबको हटाते हैं, तो क्लिक जो है उसको हटाते जाओ। देखो इतना काम हुआ, नॉर्मल हो गया। अब इसको देखो करते हैं, अभी साइड में क्लिक करो बॉक्स में, तो देखो ऐसे बना। इसमें फिर साइड में जब यहाँ क्लिक करोगे तो देखोगे क्या होगा, देख रहे हो ये दिखने में और अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। डेप्थ को तुम ऐसे करके देख सकते हो। यहाँ पर लिखा हुआ कैसा लग रहा है, जैसे वुडन में लिखा हुआ उस टाइप का लग रहा है, मतलब लकड़ी में। ये सॉफ्टन करेगा ऐसे, तो ये हार्ड ही अच्छा लग रहा है। इधर जाओगे तो सॉफ्ट होते जाएगा, तो हार्ड ही अच्छा लग रहा है। एंगल को फिर चेंज कर सकते हो, देखो यहाँ से एंगल को इधर उधर क्लिक करोगे चेंज होते जाएगा। फिर यहाँ से तुम अलग से ये देखो और अच्छा लग रहा है उसको। सब में अलग अलग आएगा, तुम लोग जिसको पसंद करना चाहो। अरे ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है, किसको दबाए थे, हाँ इसको देखो लग रहा है स्टील जैसा है ना। तो ये सबको तुम लोग अलग अलग करके देख सकते हो, सारा में अलग अलग आएगा सब में। हम्म। देखो इसमें क्लिक करोगे तो क्या होगा, देखो ये देखो हल्का हल्का चेंज हो रहा है इसमें भी। इसमें टेक्सचर आ जाएगा, टेक्सचर जैसे इस टाइप का लिखा हुआ, बॉक्स को दबाए हैं, है ना। फिर साइड में क्लिक करोगे फिर वैसे ही देखो इसको टेक्सचर को बदल सकते हो ऐसे। तो यहाँ पर हर एक चीज़ में, हर एक ऑप्शन में अलग अलग यहाँ पर तुमको नज़र आएगा, जैसा तुम चाहो वैसे कर सकते हो।
हटाना है तो हटा दो। उसके बाद ये है सेटिन, सेटिन में क्लिक करो, देखो ऐसे हो जाएगा। इसमें भी फिर सेटिन में क्लिक करके साइड में क्लिक करोगे फिर वही चीज़ आएगा, ठीक है। सब में करके देख लेना। इसमें क्या होगा, कलर ओवरले में इस टाइप का कलर आ जाएगा। फिर तुम इसको साइड में क्लिक करके, साइड में क्लिक करके इसका कलर को तुम बदलना चाहो तो यहाँ से क्लिक करोगे तो साइड में कलर भी बदला जा सकता है। अभी रेड जो दिख रहा है उसको फिर यहाँ पर हम लोग ऐसे कर सकते हैं। सब में अलग-अलग इस तरह से चेंज होते जाएगा। तो बहुत ही खूबसूरत लगता है ऐसे देखने से। ये गोल्डन टाइप का लग रहा है। तो ये सब है चेंज करने का ऑप्शन। ग्रेडियंट ओवरले में साइड में क्लिक करो, देखो यहाँ पर आ जाएगा, हल्का फुल्का सब में अलग अलग आएगा, देख लेना। पैटर्न ओवरले, अच्छा कुछ हुआ नहीं इसमें क्या, अच्छा क्लिक नहीं हो रहा है। स्ट्रोक में देखो हल्का ये साइड साइड में आया। स्ट्रोक में साइड में क्लिक करने पर यहाँ पर ओपासिटी घटा बढ़ा सकते हैं। यहाँ से साइज को ऐसे कर सकते हो, नहीं करना है तो बिल्कुल कम कर दो, ऐसे नहीं लेना है तो इसको यहाँ क्लिक कर दो, ठीक है, हो जाएगा अब। तो इतना कुछ होने के बाद इसको ओके कर देना, ठीक है। कलर अगर नहीं लेना है तो यहाँ पर क्लिक कर देना, यहाँ पर दोबारा क्लिक करके इसका हम लोग कलर को नहीं लेंगे हम लोग। अच्छा, इसको जैसे ही क्लिक करेंगे वो हट भी जाएगा, ऐसे पहले जैसा हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसको भी हटाना है तो नॉर्मल करना है तो देखो बिल्कुल नॉर्मल हो गया पहले जैसा। तो ये अच्छा वैसे नहीं लगता है, लेकिन करने के बाद देखोगे बहुत खूबसूरत हो जाता है ये ऐसे।